Parvati nirban reviews में आप सभी का स्वागत है। BMCM यानी कि बड़े मियाँ छोटे मियाँ का review मैं करने जा रही हूँ। दरअसल maidaan के साथ ही रिलीज़ हुई क्योंकि ईद का माहौल था, एक्चुअली क्लैश था रिलीज़ डेट का, लेकिन फिर भी दोनों फिल्में रिलीज़ हुई। और मैंने एक काम किया कि मैं गेटी गैलेक्सी जो कि बांद्रा में है, काफ़ी पॉपुलर प्लेस है, वहाँ पे जाके मैंने सोचा कि ज़रा जायज़ा जो है उस जगह का मैं लूँ कि माहौल क्या है। तो माहौल ये पता चला कि बड़े मियाँ छोटे मियाँ के लिए कम से कम 200 मीटर लंबी लाइन है और maidaan के लिए ऑब्वियसली नहीं है, I am sorry. तो ये जो है ईद की वजह से काफ़ी इस फिल्म का क्रेज़ रहा क्योंकि Tiger Shroff के काफ़ी फ़ैन हैं जो उस तरह का एक्शन और Entertainment पसंद करते हैं। तो सबसे पहले तो trailer जैसा है फिल्म वैसी ही है, ना उससे कम ना उससे ज़्यादा। तो अगर आपको trailer देख के ऐसा लगता है कि फिल्म देख लेनी चाहिए तो आप बिल्कुल पछताएंगे नहीं। लेकिन ईद की वजह से मैं ये कहूँगी कि फिल्म जो है सभी जगह ओवर प्राइस, मतलब इसके टिकट स्टार्टिंग कॉस्ट ही 350 से लेके 1000 तक, मतलब that's too much, काफ़ी ज़्यादा महंगी ये फिल्म एक्चुअली रही। दोनों ही फिल्में जो है फेस्टिवल का जो है फ़ायदा उठा रही है और इसीलिए टिकट्स काफ़ी महंगी हैं। तो अब जाएंगे फिल्म के बारे में। तो फिल्म का ऐसा है कि इसकी जो कास्ट है वो है Tiger Shroff, बड़े मियाँ छोटे मियाँ Tiger Shroff और अक्षय कुमार, जो इन्होंने बड़े मियाँ ओरिजिनल से निकाला है। और वो तो आउट एंड आउट कॉमेडी थी, लेकिन इसमें भी पीजेस के पीजेस हैं जिस पे लाफ्टर आ जाता है, मतलब निकाल लेते हैं लाफ्टर। कोई बहुत ग्रेट लाफ्टर नहीं है लेकिन है, ठीक है। फिल्म ओवरऑल एंटरटेनिंग है बट बहुत लंबी, मतलब इंटरवेल कब से हम सोचते हैं कि अब हो इंटरवेल तब हो इंटरवेल, लेकिन इंटरवेल ही नहीं हो रहा और फिर लगता है कि यार अब इंटरवेल हुआ जब इतना लेट तो पता नहीं सेकेंड हाफ में क्या होगा। तो फिल्म मुझे लगा कि बहुत एडिटिंग वाइज इसको छोटा कर देना चाहिए था, बहुत सारी अननेसेसरी चीज़ें, मतलब रायता उन्होंने फैलाया फर्स्ट हाफ में, तो अब उसको समेटते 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 तो वो सेकेंड हाफ में समेटना ही चल रहा था, कई बार ऐसा लगा। तो वो कहानी के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लगा और एडिटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे ऐसा लगा कि ये गड़बड़े वहाँ पे थी। फिल्म जो थ्री डी में है, एक्चुअली मैं तो थ्री डी में देख के आई हूँ और थ्री डी ही रिकमेंड करूँगी। हालांकि कई जगह मुझे ऐसा लगा कि हंड्रेड परसेंट थ्री डी में शूट नहीं हुई हुई है, लेकिन आपको एक्चुअली देखने में कोई फ़र्क नहीं पता चलेगा क्योंकि टेक्निकली फिल्म वेल मेड है, मतलब कि डायरेक्शन अच्छा है, सिनेमाटोग्राफी अच्छी है, पोस्ट प्रोडक्शन ओवरऑल अच्छा, एक्शन बहुत अच्छा है। तो अगर आप एक्शन के फ़ैन हैं तो डेफिनेटली जाके देख सकते हैं। अक्षय कुमार और Tiger Shroff दोनों ने एक्शन किया है, लेकिन Tiger Shroff का एक्शन और Tiger Shroff himself hot hot hot, काफ़ी हॉट लग रहा है एक्चुअली, देखने में मज़ा आता है। हीरोइंस मतलब जो है एक्ट्रेसेस यानी कि मानुषी चिल्लर, अलाया एफ और सोनाक्षी सिन्हा, तीनों ही मतलब बहुत ओकेश लगी मुझे, ऐसे कुछ ग्रेट नहीं लगी। मेरे लिए actually the star of everything was Tiger Shroff, जिसको देख के मैं स्क्रीन पे खुश हो गई, एक्शन देख के खुश हो गई और ओवरऑल जो पीजेस भी उसके वजह से लैंड हो रहे थे, पीजेस के पीजेस जिसकी वजह से थोड़ा बहुत लाफ्टर आ रहा था।
वो भी Tiger Shroff की वजह से। तो Tiger Shroff इस फिल्म का हॉट केक या हॉट, अ, जो पॉइंट है ऑफ सेलिंग है वही है, उसी को देखने के लिए आप मेजरली ये फिल्म, अ, जा सकते हो। उसके अलावा ओकेश है, रोनित रॉय का काम काफ़ी अच्छा है और पृथ्वीराज का भी काम काफ़ी अच्छा है, लेकिन बहुत ड्रैग किया है। मतलब वो पूरा ओवरऑल जो एआई का और ये जो, अ, सिस्टम, सिक्योरिटी सिस्टम जो इंडिया को लेके बनाया है, और वो, वो इंडिया वाली बात, मतलब 50 फिल्में इस साल में हम एक साल में देख चुके हैं जिसमें इंडिया, इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर और, अ, जो हमारे देश के soldier, with all due respect, लेकिन इस फिल्म में वो थोड़ा सब्जेक्ट वाइज और ट्रैक वाइज और प्लॉट वाइज मुझे लगा कि इट्स टू मच। और ओवरऑल फिल्म का जो आइडिया था वो भी मुझे रेपिटेटिव लगा, क्योंकि लूसीफर अगर आपने देखी है netflix पर, तो लूसीफर में वो जो सेल्फ हीलिंग वाला कॉन्सेप्ट है जो वहाँ पे है, क्योंकि उसमें एंजल्स होता है और डेविल होता है, इसमें वो सेल्फ हील वाला उन्होंने टेक्नोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से और एक अंदर सूरज छुपा है, तो मतलब इन्होंने इंडियनिज्म और टेक्नोलॉजी और लूसीफर पता नहीं क्या क्या मिलके को, कोई खिचड़ी सी <laughs> बनाई है कुछ, तो जो आप जाके देख तो सकते हैं। मैं इसे दूंगी 7 स्टार्स क्योंकि Entertainment फैक्टर है, लेकिन yes there is buts, there is ifs, so ifs और बट्स को देखते हुए है तो, अ, फिल्म क्या बोलूँ, बहुत अच्छी है, नहीं नहीं बिल-, बिल्कुल ख़राब है, नहीं नहीं नहीं, लेकिन देख सकते हैं अगर, अ, फेस्टिवल में आपको बाहर जाना है फिल्म देखने। अदरवाइज आप अगर इसको netflix में बाद में देखेंगे तो फिर और ज़्यादा सर पकड़ लेंगे, तो बड़े स्क्रीन पे फिर भी ठीक है, थोड़ा बहुत एंजॉय कर सकते हैं, स्मॉल स्क्रीन पे तो और भी मतलब मुश्किल हो जाने वाला है। एनीवेज, तो ये मेरा review था। और आपको अगर फास्टर स्पीड पे देखना है तो फास्टर स्पीड के लिए 1.5x पे करिए, आपको तब भी मज़ा आएगा। कुछ लोगों को स्लो पेस नहीं अच्छा लगता और normal pace which is slow pace now, तो वो नहीं अच्छा लगता, तो फास्टर एक्सपीरियंस के लिए that they can go for it. और मुझे सपोर्ट भी कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने सारी डिटेल्स दे दी है। और इसी के साथ मैं नेक्स्ट करूँगी maidaan का review. टाटा बाय बाय, नमस्कार।